राहुल गांधी के भाशन पर फिर चली कैची संसदिय रिकॉर्ड से हटाये गई ये चार शब्द जिहां लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष के तौर पर राहुल गांधी का संसद में दिया दूसरा भाशन भी विवानों में आ गया है बजट पर चल्चा के दोरां सोमवार को नोकसभा में राहुल गांधी ने जो भाशन दिया था उसके कुछ शब्दों को रिकॉर्ड से हटा दिया गया है राहुल गांधी के दूसरे भाशन से जिन शब्दों को हटाया गया है उनमें मोहन भागवत अजीद दोबाल अमबानी और अडानी है राहुल गांधी ने अपने 45 मिनट के भाशन में इन चारों का नाम लिया था जिस पर स्पीकर ओम बिर्ला ने आपत्ती भी जताई थी नेता प्रतिबक्ष के तौर पर राहुल गांधी के दूसरे भाशन के केंदर में चक्रव्यू रहा राहुल गांधी ने महाबारतियूत की चक्रव्यू सनंचना का खिक्र करते हुए कहा कि इसमें डर हिंसा होती है और अभिमन्यू को फसाकर छे लोगों ने मारा उन्होंने चक्रव्यू को पदमा व्यू बताते हुए कहा कि ये एक उल्टे कमल की तरह होता है राहुल ने कहा था कि एक नया चक्रव्यू तयार हुआ है वो भी लोटस की शेप में है जिसको आज कल पीम मोधी छाती पर लगा कर घुमते हैं अभिमन्यों को छे लोगों ने मारा था जिनके नाम द्रोन, कंड, कृपाचार्या, कृतवर्मा, अश्वस्थामा और शकुनी थे आज भी चक्रव्यू में छे लोग हैं चक्रव्यू के बिल्कुल सेंटर में छे लोग कंट्रोल करते हैं जैसे उस टाइम चे लोग कंट्रोल करते से वैसे आज भी चे लोग कंट्रोल कर रहे हैं राहुल गान्दी के इस बयान पर लोग सबाद्देक्श ओम बिल्डा उन्हें टोकते हुए याद दिलाते हैं कि जो शक्स इस सधन का सदस्से नहीं है उसका नाम ना लिया जाए इस पर राहुल गान्दी ने कहा कि अगर वो चाहते हैं कि वो अजीद डोबाल अडानी और अमबानी का नाम ना ले तो वो नहीं लेंगे उन्होंने आरोप लगाए कि देश की जनता को मोधी सरकार निचकर व्यू में फसा दिया है इसमें किसान और यूवा सबसे ज़्यादा पीडित हैं राहुल गान्दी ने एक जुलाई को नेता प्रतिपक्ष के तौर पर संसद में पहला भाशन दिया था तब उन्होंने राश्च्रपती के विभाशन पर चर्चा की दौरान भाशन दिया था पहले भाशन के एक बड़े हिस्से को संसदे रिकॉर्ट से हटा दिया था भाशन के अंच हटाने के बाद राहुल गान्दी ने नाराज की जाहिद करते हुए लोगसभा स्पीकर को चिट्टी भी लिखी थी राहुल गान्दी ने चिट्टी में लिखा था कि मैं ये देख कर स्थब्ध हूँ कि किस तरह मेरे भाशन के एक बड़े हिस्से को कारवाई से निकाल दिया गया और उसे अंच हटाने की आड में हटा दिया गया राहुल ने ये भी दावा किया था कि हटाए गए अंच नियम 380 के दायरे में नहीं आते हैं लोगसभा के प्रक्रियत अथा कारे संचालन नियमों के नियम 380 में कहा गया है कि अगर अध्यक्ष की राय है कि बाद विवाद में एसे शब्दों का प्रयोग किया गया है जो अपमांचनक या अशिष्ट या अनसंसदिये या अशोभनीये हैं तो अध्यक्ष अपने विवेक का प्रयोग करते हुए आदेश दे सकते हैं कि ऐसे शब्दों को सदन की कारिवाही से निकाल दिया जाए ऐसा नहीं है कि बोलने की आजादी के साथ सांसद कुछ भी कह सकने के लिए आजाद है कोई भी शब्द या टम ऐसा ना हो जो संसद की गरीमा को भंग करता हो यही अवाला देते हुए सदन की कारिवाही के दौरान कई बार सांसदों के भाशन से कुछ शब्द वाकिया बड़े हिस्से भी अटाय जाते रहे हैं इस प्रोसेस को एक्सपंक्शन कहते हैं लोगसभा के प्रक्रिया और कारे संचालन नियम 380 के तहत ऐसा किया जाता रहा है संसद के मौन्सून सत्र का मंगलवार यानि 30 जुलाई को सात्वा दिन है आज के इन सरकार 6 नय बिल पेश कर सकती है इसमें 90 साल पुराना एरक्राफ टैक्ट पिल यानिती 1934 बदला जा सकता है केंडरे वित्त मंत्र निर्मला सीता रमन आज लोग सभा में जमू कश्मीर का बजट पेश करेंगी सत्र के छटे दिन संसत में बजट और दिल्ली हाथ से की गूंज रही विपक्ष के नेता राहुल गांदी ने बजट की तुलना महाबारत के चक्रवियों से की उन्होंने कहा कि अजारों साल पहले कुरुक्षेत्र में भी अभिवन्यों को चक्रवियों में फजा कर छे लोगों ने ही मारा था देश दुनिया के ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें सहारा समय का डिजटल प्लाटपॉर्म समेडिट्रल